हालो पेरेंट्स निर्भया का केस सुना असीफा का केस सुना कहीं न कहीं हमें अंदर से जब जोड देता है हमें लगता है कि आज पेरेंट हम अपने बच्चों की परवरिष्ट में कोई कमी न छोड़ दे या उन्हें किनी चीजों से अफगत ना कराएं जिससे कल वो ऐसे हादसों का शिकार ना हो जाएं हम कहीं न कहीं जरूरत से जादा परिशान हो जाते हैं और हमें समझ नहीं आता है कि हमें क्या करना है तो आज इस वीडियो के मादिम से मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपका बच्चा sexual abuse या उस तरह के किसी भी abuse से ग्रसित है तो हम कैसे उसे पहचाने कैसे ऐसे बच्चों को समझने की कोशिश करें और उन्हें इन चीजों से लड़ने की पावर प्रदान करें शक्ती दे सकें ताकि वो आगे ऐसी चीजों से अपने आपको प्रोटेक्ट करके रख सकें और ऐसी वीडियो को सुनने के लिए आप मुझे लाइक, शेर और सब्सक्राइब कर सकते हैं इस चानल को ताकि आप और ऐसे बहुत ही करन्ट टॉपिक्स पर जानकारी ले सकें और एक अच्छा और एक रिस्पॉंसिबल पेरेंट बनने की कोशिश कर सकें तो आज हम बात कर रहे थे कि आप कैसे अपने बच्चों को किसी भी तरह के अब्यूस, बेसिकली सेक्शल अब्यूस से प्रोटेक्ट कर सकते हैं सबसे पहले तो पहचानना जरूरी है कि आपका बच्चा इन चीजों के प्रभाव में है या नहीं है तो पहचानना कौन पहचान सकता है और हम पहचानेंगे कैसे अगर आपको लगता है कि आपका बच्चा जरूरत से ज़ादा चुप रहता है किसी physical activity में active नहीं है जहां वो पहले active था तो हो सकता है कि वो किसी ऐसे abusive ग्रसित हो दूसरा, अगर आपको लगता है कि आपका बच्चा जरूरत से ज़ादा चुप रहने लगा है, बात नहीं करता है और स्कूल जाना या कोई भी होबी क्लास जाने से डरने लगा है, तो हो सकता है उसके मन में या उसके साथ ऐसा कुछ हुआ हो तीसरा, हो सकता है आपका कोई घर का रिलेटर या कोई अंकल, आंट, कोई नेबर हुड में कोई है, जिसके पास वो जाने के बाद कम बात करता है या उससे मिलने के लिए मना करता है, तो हो सकता है कि ऐसा कुछ वो सहन कर रहा हो इसके इलावा सरफ ये पेरेंट नहीं, स्कूल के टीचर्स, ट्यूशन टीचर्स, ग्रान पेरेंट्स, फ्रेंट्स, उन सब की ये रिस्पॉंसिबिल्टी है कि वो ऐसे किसी भी फैक्टर को नोटिस करते हैं, तो बच्चे से बात करें, कन्फरंट करने की कोशिश करें, उ होता क्या है? कि almost बहुत सारे cases में, जब बच्चे 5-6 साल या उससे जोटे होते हैं, तो उन्हें पता ही नहीं होता कि वो ऐसी किसी भी चीज का शिकार हो रहे हैं, वो उसे बहुत silently लेते हैं, और सोचते हैं कि ये बात ममा को क्यों बतानी हैं, basically वो घर के members भी हो सकते हैं, क अगर ऐसी चीजों से दूर या बचाना चाहते हैं, या ओवरकम करने की पावर देना चाहते हैं, तो सबसे पहली टिप है कि उनका सपोर्ट बने, आप अपने बच्चे का सबसे बड़ा सपोर्ट फाक्टर हैं, अगर आप उसके कंदे पर हाथ रखके, उसके पास बैठके उसे डेली पूछेंगे, या धीरे धीरे उसके अंदर ये इंफ्लूएंस, ये पावर लाने की कोशिश करेंगे, कि आप बताएं, I am there with you, तो धीरे धीरे वो अपने अंदर की बाते शेर करेगा, लेकिन अगर आप similarly strict हो जाते हैं उनकी चीजों को, कि आप ऐसा क्यूं सोच रहे हैं, ऐसा नहीं है, आप इस direction में मत सोचिए, आपके friends आपको influence कर रहे हैं, या आपने कहीं देखा होगा, पड़ा होगा, तो वो चीजें कहीं न कहीं आपके subconscious mind में, या आपके अंतर मन में बच्चे के दबके रह जाती हैं, और वो चीजें आने वाले future में, depression का शिकार बच्चे को कर सकती हैं, अगर आपको लगता है कि आपका बच्चा किसी relative से मिलने में जिजा करा है और इचकी जा रहा है, तो आप उस relative को, उस person को, maybe it's your school driver, maybe a cab driver, maybe somebody who gives them chocolate, कोई भी हो सकता है, कोई भी दुकान दार है, खिलोने बीचने वाला है, कोई भी हो सकता है, अगर आपको कोई ऐसा person आपकी नजर में आ रहा है, जिससे बच्चा दूर होने की कोशिश कर रहा है, या कोई relative है, तो उन्हें आसपास ना आने दे, आपके लिए आपका बच्चा आपके पारिवारिक relationship से जादा important है, आप अपने बच्चे को good touch और bad touch के बारे में सिखाने की को और बहुत से पेरंट्स कुछ से पूछते भी हैं कि कौन सी ऐसी उमर होनी चाहिए, जाब हम अपने बच्चों को बता सके इन सब चीजों के बारे में, तो मेरे हिसाब से आजकल के समय में, पांच साल के बाद आप अपने बच्चों को इन सब चीजों से थोड़ा करके उमर जल्दी है, जैसे स्कूलों में आजकल बताया जाता है, then let your kid go for it, उन्हें सीखने दे ये सब चीजें, बहुत ज़ादा ज़रूरी है, ताकि बच्चे खुच से इस चीज के लिए आवाज उठाना सीखें, बहुत ज़ादा ज़रूरी है, उसके बाद अगर आपको हमकी दे दी है, हमने हर तरीके से बच्चे को प्रोटेक्ट कर दिया है, उसका स्कूल जाना, छोड़ना, या बस बंद करवा देना, या चीजे खतम करा देना, इस चीज का सॉलूशन कभी भी नहीं है, ज़रूरी क्या है, कि आप अपने बच्चे के लिए बूस्ट करने के साथ साथ इस चीज को रजिस्टर कराएं, बदनामी के पीछे ना जाएं, ये गुप्त रजिस्ट्रेशन होता है, जो आप किसी भी पुलिस ताने में जाके करा सकते हैं, गो फॉर इट, हो सकता है कि जब आप केस रजिस्टर कराएं, तो धीरे धीरे आपके बच्चे का इ ये सबसे ज़ादा जरूरी है, ताकि आगे ये सब चीज़े रिपीट ना हो, इस वीडियो को खतम करने से पहले एक मेसेज मैं सबको देना चाहूंगी, अपने बच्चों को ऐसे अब्यूस के बार या पहले तूटने ना दे, कभी कबार हम दूसरों के बारे में सुनते है या खुद ऐसी बाते होती हैं, तो तूट जाते हैं, बिखर जाते हैं, तो ऐसे समय में अपने बच्चे को counselor, psychologist के पास ले के जाएं, psychologist के पास या किसी सलाकार के पास ले जाना आपके बच्चे को पागल नहीं दर्शाता है, आपको ये बताता है कि आप अपनी बिमारी से अफगत हैं, go to a counselor, take your child to the right person, जो उसे guide कर सके, ये सब भी हालातों से निकलने के लिए उसकी मदद कर सके, अगर आपको लगता है कि ये वीडियो जादा से जादा पेनिस तक जानी चाहिए, उन तक पहुँचनी चाहिए, तो please इस वीडियो को share करें, like करें, subscribe करें, और अग किसी भी problem से related मुझसे सला लेना चाहते हैं, बात करना चाहते हैं, या कोई भी और behavior related, कोई भी issues से related, आप मुझसे कोई भी solution लेना चाहते हैं, तो please नीचे एक link है, उस पर जाईए, मुझसे online बात कर सकते हैं, phone call के through, आपके identity भी disclose नहीं होगी, हम आपसे नाम भी नहीं पू solution लें, क्योंकि express करना सबसे ज़ादा जरूरी है, और अगर ऐसा कोई भी और topic है, जिस पर आप चाहते हैं, कि मैं आपसे रूबरू हो और उस topic पर आपसे बात करूँ, आपको सुझाव दे सकूँ, तो नीचे comment section पर आप मुझे वो topic लिख के भीज सकते हैं, मैं उस पर एम यही है, कि मैं parents को जादा से जादा एक अच्छी parenting की direction में लेके जाओ, और बच्चों में एक अच्छा confidence को boost कर सको, so next time मैं आपको एक नई वीडियो में मिलूँगी, किसी अच्छी से topic के साथ, ताकि आप बहतर से बहतर, अच्छी से अच्छी और वीडियो सुन सकें, और एक अच्छी parenting की direction में जा सकें, till then a happy and a safe parenting.